आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारी महिलाएं प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए अपने पीरियड के चौथे या पांचवें दिन से रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देती हैं। उनको लगता है कि जितनी जल्दी से जल्दी अगर मैं रिलेशनशिप प्लान करूंगी उनकी प्रेग्नेंट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होंगे। तो इस बात में कितनी ज़्यादा सच्चाई है, क्या पीरियड के चौथे या पांचवें दिन पे रिलेशनशिप प्लान करना आपकी प्रेगनेंसी को जल्दी से जल्दी कंसीव करा सकता है? सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इस कंप्लीट वीडियो में दी गई है कि आपकी पीरियड साइकिल के ऊपर ही कितना ज़्यादा वर्क करता है। कुछ महिलाओं को ये चौथे से पांचवें दिन पे पीरियड के चौथे या पांचवें दिन से आपको रिलेशनशिप प्लान करना आपको सूट करेगा और कुछ महिलाओं को सूट नहीं करेगा। तो किन को नहीं करेगा, किन को करेगा, सबके बारे में एक डिटेल कंप्लीट नॉलेज आज इस वीडियो में देने वाली हूँ। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल Twins My World पे बहुत बहुत स्वागत है। जब भी महिलाओं की प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो प्रेगनेंसी कंसीव होने के लिए महिलाओं की मेंस्ट्रुएशन साइकिल नॉर्मल है, नियमित है या फिर बिल्कुल एकदम सही ढंग से चल रही है या नहीं, ये इंपॉर्टेंट है। चाहे आपकी पीरियड साइकिल 28 से 30 दिन की चलती हो या फिर 35 दिन की चलती हो या 40 दिन की चलती हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर ये नियमित है तो आपकी प्रेगनेंसी 100% रुक सकती है अगर कोई प्रॉब्लम नहीं हुई तो, यानी कि प्रोवाइडेड कि अगर आपका हार्मोन सब सही है या फिर आपके जो ट्यूब्स की ब्लॉकेजेस वगैरह नहीं है या कोई भी मेजर अगर कोई इश्यूज नहीं है तो नॉर्मल कंडीशन में आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है। बहुत सारी महिलाएं हड़बड़ी के रूप में उनको लगता है कि चलो पीरियड जस्ट ओवर ही हुआ है तो मैं प्रेगनेंसी प्लान करूं और उनकी प्रेगनेंसी हो भी जाती है। तो किन महिलाओं की जल्दी होती है और किन को ये सूट करता है और किन को सूट नहीं करता है, तो ये मोस्टली आपका डिपेंड करता है कि आपकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल कितनी है। कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो कि 28 से 30 दिन उनकी पीरियड, पीरियड का टाइम होता है, यानी कि नॉर्मल जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है। लेकिन कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जिनको 26 दिन पे, 25 दिन पे, 24 दिन पे पीरियड रिपीट करते हैं और जो कि उनके लिए बिल्कुल नॉर्मल है। तो जिन महिलाओं के पीरियड साइकिल शॉर्ट होते हैं उनके लिए पीरियड के चौथे या पांचवें दिन पे रिलेशनशिप प्लान करना फ्रूटफुल साबित हो सकता है। देखिए, इसका रीज़न ये होता है कि महिलाओं की जब भी पीरियड आती है, चाहे वो कितने भी बजे आए, रात में भी अगर आपका पीरियड आता है तब भी आप उसको डे वन ही कंसीडर करिएगा और उसी दिन से आपकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल को नोट करना आप स्टार्ट कर दें। जिस दिन आपका पीरियड आया है उस दिन आप उसको डे वन कंसीडर करेंगे। और जनरल केसेस में महिलाओं की अगर हार्मोन सही है तो 3 से 5 दिन तक उनको ब्लीडिंग आती है, यानी कि 80 एम एल तक का जो ब्लीडिंग होता है वो नॉर्मल माना जाता है। अगर इससे कम होता है तो वो सही नहीं है या फिर इससे ज़्यादा होती है तो भी सही नहीं है, लेकिन 3 से 5 दिन एक एवरेज ड्यूरेशन होती है जहाँ पर महिलाओं को पीरियड्स आने चाहिए। लेकिन बहुत सारी महिलाओं को चौथे दिन पे बिल्कुल लाइट हल्की हल्की ब्लीडिंग आती है या पांचवें दिन पे बिल्कुल लाइट ब्लीडिंग आती है और उस टाइम पे अगर उनको फील आती है और अगर उनको रिलेशनशिप प्लान करने की इच्छा कर करती भी है तो वो रिलेशनशिप बिल्कुल प्लान करे, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं तो उस टाइम पे आप ज़रूर ध्यान रखें जिस टाइम पे आपका ओवल्यूशन हो रहा हो। ओवल्यूशन एक ऐसा महत्वपूर्ण टाइम है जहां पर आपकी ओवरी से अंडा रिलीज होता है और आपका अगर आपका पीरियड साइकिल 28 से 30 दिन है तो ये ओवल्यूशन का टाइम आपका तेरहवें से चौदहवें दिन होगा। लेकिन अगर आपकी पीरियड साइकिल जल्दी आ जाती है, मे बी अगर आपको बाईसवें दिन पे, चौबीसवें दिन पे अगर आप पीरियड आ जा रहा है तो आपकी ओवल्यूशन भी पहले हो सकती है, यानी कि आपके ब्लीडिंग के तुरंत बाद भी आपका ओवल्यूशन हो सकता है। तो देखिए, ऐसा बताया जाता है कि जो मेल के सेल होते हैं अगर उनकी गुणवत्ता काफ़ी अच्छी है तो तीन से चार दिन तक वो जो सेल्स होते हैं वो जीवित रहते हैं, उनकी मोबिलिटी भी अच्छी मानी जाती है, काउंट भी अच्छी मानी जाती है। और जैसे जैसे दिन पास होता जाता है, यानी कि पाँचवें दिन के बाद से छठे दिन के बाद से जो मेल के सेल होते हैं उनकी काउंट भी कम होती है, उनकी मोबिलिटी भी कम होती है। तो होता क्या है कि वो धीरे धीरे कम होते जाते हैं। लेकिन अगर आपने उस टाइम से, यानी कि अगर आपने सेल्स प्रोवाइड कर दिए हैं और महिलाओं का ओवल्यूशन अभी ट्रिगर नहीं हुआ है, कोई बात नहीं है, लेकिन ओवल्यूशन जब भी ट्रिगर होगा, मान लीजिए कि उनके शॉर्ट पीरियड साइकिल है जहां पर उनको तेईसवें चौबीस डेट पे उनका पीरियड रिपीट करता है, तो आप मान करके चलिए कि पहले हफ्ते के अंतिम अंतिम में, यानी कि सातवें आठवें दिनों में ही उनका ओवल्यूशन हो सकता है। माइट बी चांसेस, क्योंकि उनके हार्मोन उसी तरह से वर्क कर रहे हैं और जहां पर भी एलएच और एफएसएच का ट्रिगर मिलता है उनको, उनकी ओवरीज में सिग्नल जाता है और अंडा रिलीज हो जाता है। और जब अंडा रिलीज होता है और उसी टाइम पे उन्होंने रिलेशनशिप प्लान किया है, कई बार क्या होता है कि उसके कुछ दिन पहले से आपने प्लान किया है और मेल के सेल ऑलरेडी अवेलेबल है, तो जब भी अंडा रिलीज होगा आपका फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। ये बातें बिल्कुल एविडेंट है, बिल्कुल क्लियर है। लेकिन अगर आपने एक दिन छोड़ करके फिर से अगर आपने रिलेशनशिप प्लान कर लिया तो वो जो सेल्स हैं वो रिन्यू हो जाते हैं और वो आपकी बॉडी में पड़े हुए रहते हैं और जब भी ओवल्यूशन होगा तब भी आपका फर्टिलाइजेशन होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं। तो आपको अगर पता है कि आपकी ओवल्यूशन काफ़ी नज़दीक है, यानी कि सातवें आठवें दिन पे आपका ओवल्यूशन हो सकता है, आपकी पीरियड साइकिल शॉर्ट है, तो आप चौथे दिन पे या पांचवें दिन पे भी रिलेशनशिप प्लान करेंगी। तो अगर मेल के सेल तीन से चार दिन तक जीवित रहते हैं, अगर इनकेस अगर बच जाते हैं तो आपके ओवल्यूशन वहां पर ट्रिगर हो सकते हैं, या फिर अगर आपने एक दिन के बाद से फिर से उनको प्रोवाइड करा दिया या दो दिन के बाद अगर प्रोवाइड करा दिया, तो उससे होता क्या है कि आपके जो फर्टाइल विंडो है वहां पर आपने वो पूरे सेल्स को वहां पर प्रोवाइड करा दिया और कभी भी आपका ओवल्यूशन होगा तो फर्टिलाइजेशन डेफिनेटली हो जाएगा। तो ऐसे केस में आपका पीरियड के चौथे या पांचवें दिन पे भी रिलेशनशिप प्लान करना फ्रूटफुल हो सकता है। लेकिन कुछ महिलाओं को ये चीज़ें सूट नहीं करेंगी। वो कौन सी महिलाएं होती हैं जिनका अगर पैंतीस दिन पे या चालीस दिन पे जिनका पीरियड रिपीट करता है। लेकिन हाँ, कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जिनका कई बार पैंतीस दिन पे रिपीट करेगा, किसी का बत्तीस दिन पे रिपीट करेगा, किसी का अट्ठाईस दिन पे ही रिपीट करेगा, या कई बार तो चालीस या पैंतालीस दिन भी हो जाते हैं। तो वो महिलाएं अनियमित पीरियड के शिकार होती हैं। उनको बार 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 उनको समझ में नहीं आता है कि मेरा डेट कौन सा है, उसे हम लोग अनियमित पीरियड बोलेंगे। अगर आपका पीरियड लेट भी आता है लेकिन एक फिक्स टाइम पे आता है, यानी कि पैंतीस दिन पे आपकी पीरियड साइकिल रिपीट करती है, तो आप उसको नियमित माने और नियमित मान करके ओवल्यूशन को ट्रैक करना स्टार्ट कर दें।
लेकिन अगर अनियमित है तो उसको ट्रैक करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ऐसे केस में आपके हार्मोन्स की जांच होनी चाहिए। जैसे हार्मोन्स जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं वो है L H, F S H, prolactin, और आप अपने ए एम एच का टेस्ट करा सकती हैं और मेल जो है अपने काउंट वगैरह का टेस्ट करा सकते हैं, जिससे कि आपकी जो बेसिक जो प्रेगनेंसी की जो स्टार्टिंग है, जहां पर आप अपने दोनों मॉनिटर कर रहे हैं कि आपके एग की क्वालिटी कैसी है और हस्बैंड के सेल की क्वालिटी कैसी है, तो स्टार्टिंग की जांच वहीं से की जाती है। अगर कुछ ना कुछ दिक्कतें आती हैं, आपके पीरियड अनियमित होते हैं, तो उनको नियमित करने की दवाइयाँ या फिर लाइफ स्टाइल में आप चेंजेस करते हैं तो आपके पीरियड बिल्कुल अट्ठाईस से तीस दिन की हो जाते हैं। और उसके बाद अगर आप ट्राई करते हैं प्रेगनेंसी के लिए तो आपकी प्रेगनेंसी आराम से रुक सकती है। अगर कोई इन केस अगर कोई और प्रॉब्लम नहीं हुई, जैसे कि अगर मान लीजिए कि बाद में पता चला कि ट्यूब की ब्लॉकेजेस है, तो वो बातें बिल्कुल अलग हो जाती हैं। लेकिन जनरल जो एक बेसिक सा टेस्ट होता है वो ये सारे टेस्ट होते हैं जिससे आपके हार्मोन की गड़बड़ी का पता चलता है और उसी हिसाब से आपको अपने शरीर के ऊपर भी वर्क करना स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं तो तीन महीने पहले से ही उसकी तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। चाहे वो आपका वेट कंट्रोल हो, चाहे आपकी बॉडी में फोलिक एसिड और जिंक का सप्लीमेंट होना चाहिए, जो कि आपकी बॉडी को, आपके अंडे को प्रेगनेंसी के लिए रेडी करती है। और जिन महिलाओं की मान लीजिए सपोज that कि अगर उनकी पीरियड साइकिल पैंतीस दिन पर रिपीट करती है या चालीस दिन पर रिपीट करती है, उनको पीरियड के चौथे या पांचवें दिन पे रिलेशनशिप प्लान करने से कोई भी फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि फ़ायदा कब होगा जब उनका ओवुलेशन उस टाइम पे ट्रिगर हो जाए। तो जिन महिलाओं के ऑलरेडी चालीसवें दिन पे पीरियड साइकिल रिपीट करते हैं उनको चौथे या पांचवें दिन पे रिलेशनशिप प्लान करने से प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो सकती है। हालांकि वो उनका इंटीमेट मोमेंट है, अगर वो एंजॉय करना चाहती हैं तो वो अलग बात है, लेकिन अगर प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो आपको ओवुलेशन को ट्रैक करना ही पड़ेगा, इसका और कोई ऑल्टरनेट है ही नहीं। ओवुलेशन को ट्रैक करें, किस दिन आपकी बॉडी संकेत देती है कि अंडा रिलीज हो रहा है। अंडा रिलीज होने के टाइम पे आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है और रिलेशनशिप भी प्लान करना है। रिलेशनशिप प्लान करने से पहले भी कुछ बातों का ध्यान रखें, उसके दौरान भी और उसके बाद भी कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है, जिसके बारे में एक डिटेल नॉलेज मैंने अपने एक चैनल पे बताया हुआ है। एक वीडियो की लिंक मैं स्क्रीन पे ड्रॉप करूंगी, आप ज़रूर देख लीजिएगा, ताकि आपकी जितने भी क्वेरीज हैं वो सब इसमें ख़त्म हो जाए। और चालीसवें दिन पे अगर आपका पीरियड रिपीट करता है तो आप ये मान करके चलें कि उसके जो बीच का जो पॉइंट है, यानी कि अठारहवें, उन्नीसवें, बीसवें दिन आपका ओवुलेशन में भी ट्रिगर हो सकता है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि ये तीन दिनों का मैंने नाम बोल दिया तो आपका चौबीसवीं तारीख को ओवुलेशन नहीं हो सकता है। यानी कि कंप्लीट जो एक हफ्ते का टाइम है उसको आप फर्टाइल विंडो के रूप में कंसीडर करेंगे और उस टाइम पे ऑल्टरनेट बेसिस पे आप रिलेशनशिप प्लान करेंगे। तो पीरियड में अगर आप चौथे दिन या पांचवें दिन ट्राई करती हैं तो उन महिलाओं की प्रेगनेंसी जल्दी रुकती है जिनके पीरियड साइकिल शॉर्ट होते हैं, और जिनकी पीरियड साइकिल लॉन्ग होते हैं उनको उसके हिसाब से, मतलब अपने पीरियड के साइकिल के हिसाब से ओवल्यूशन को ट्रैक करना है और ओवल्यूशन के टाइम पे जहाँ पर बच्चेदानी का मुंह भी खुला होता है उसी टाइम पे रिलेशनशिप प्लान करने से आपकी प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है। तो ये पूरी जानकारी जो कि आपको डिटेल नॉलेज मैंने यहाँ पर दी है, अगर कोई भी इनकेस कोई भी अगर क्वेरी रहती है, मन में कुछ दुविधा रहती है, डाउट रहती है, तो बेझिझक आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कमेंट के अगर जवाब नहीं दे पा रही हूँ इसका मतलब कि उससे रिलेटेड वीडियो है, लेकिन अगर कुछ ऐसी भी बातें होती हैं जो कि थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल होती है तो आप मुझे मेल करें। मेल पे मैं सब कुछ जितने भी मेल्स हैं मैं खुद ही देखती हूँ और उससे रिलेटेड मैं आपको वीडियोस अवेलेबल करा दूंगी। आप मेरे वीडियोस रेगुलरली देखिए ताकि आपकी प्रेगनेंसी जल्दी से जल्दी कंसीव हो जाए। सो let's start. आज से ही आप अपने बॉडी को हील करना स्टार्ट कर दें। आपकी बॉडी जितनी जल्दी हील होगी, तीन महीने का समय लगता है आपके अंडे को फॉलिकल से पूरा बड़ा होने में, रप्चर होने में, तो उन टाइम को आप बहुत अच्छा मेंटेन करिएगा ताकि आपकी बॉडी अंदर से हील हो पाए और प्रेगनेंसी के लिए आपकी बॉडी बहुत अच्छी तरह से हील हो जाएगी, तो आपकी प्रेगनेंसी भी जल्दी से जल्दी रुक जाएगी। होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब का मौका ज़रूर दें। इंस्टाग्राम अगर आप विजिट करते हैं तो इंस्टाग्राम मेरा सेम नेम से है, वहाँ पर आप मुझे फॉलो करें, जहाँ पर मैं थोड़ा डांस वगैरह भी करती हूँ, कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन भी देती हूँ और फेसबुक का भी जो पेज है उसको भी आप फॉलो करना ना भूलें। Thank you so much for watching Twins My World.